चलिए अब बात करेंगे Chhattisgarh की पॉलिटिक्स की। उपचुनाव में हार मिलने के बाद बीजेपी की चिंता बढ़ती जा रही है। मंथन के लिए बीजेपी नेता दिल्ली तलब किए गए हैं। पूर्व सीएम रमन सिंह, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक को दिल्ली बुलाया गया है। प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय, महामंत्री पवन साय दिल्ली तलब किए गए हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा समेत अन्य नेताओं के साथ उनकी बैठक होने वाली है। दो हज़ार तेईस विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चा हो सकती है। Chhattisgarh की मौजूदा राजनीतिक हालात पर भी चर्चा होगी। बीजेपी संगठन में बड़े बदलाव की आस नजर आ रही है। तो चुनाव में मिली हार के बाद बीजेपी की चिंता बढ़ गई है। मंथन के लिए बीजेपी नेता दिल्ली तलब किए गए हैं। जल्द ही उनकी एक बैठक राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा लेंगे। अधिक जानकारी इस पर हम लेंगे। सीधे रुख करेंगे राजधानी रायपुर का सहयोगी कुलेश्वर पांडे हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। कुलेश्वर, एक तरफ यशोदा वर्मा का शपथ ग्रहण समारोह और दूसरी तरफ बीजेपी को भी यह ख्याल आ गया है कि अब चिंतन मंथन की जरूरत है। क्या कुछ जानकारी से जुड़े?
देखिए, बिल्कुल डेढ़ साल से भी ज़्यादा समय बचा हुआ है 2023 विधानसभा चुनाव के लिए और जिस तरह से बीजेपी का परफॉर्मेंस लगातार Chhattisgarh में खराब होते जा रहा है, कहीं ना कहीं अब बीजेपी हाईकमान की टेंशन जो है बढ़ गई है। जिस तरह से उपचुनाव में तमाम केंद्रीय मंत्रियों का दौरा हुआ, खुद रमन सिंह ने मोर्चा संभाला, तमाम बीजेपी के वरिष्ठ नेता खैरागढ़ में जुटे थे, बावजूद उसके जो है बीस हजार से बीजेपी को वहां पे हारना पड़ा। मतलब साफ है कि Chhattisgarh की जनता ने कहीं ना कहीं बीजेपी को अभी नकार दिया है। अब डेढ़ साल काफ़ी कम समय होता है, इन डेढ़ सालों में फिर से बीजेपी कैसे कमबैक करेगी, किस रणनीति के साथ 2030 विधानसभा में उतरेगी और क्या सरकार में वापस आ पाएगी कि नहीं, इन तमाम विषयों को लेकर निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं हाईकमान की टेंशन बढ़ गई। इसलिए चार नेताओं को दिल्ली तलब किया गया, जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, संगठन महामंत्री पवन सिंह, पवन साय, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय शामिल है। कहीं ना कहीं दिल्ली में अब इसको लेकर बैठक होगी और साथ ही Chhattisgarh की मौजूदा राजनीतिक हालात और बीजेपी की क्या कुछ तैयारी, इसको लेकर चर्चा होगी। अगर हम बीजेपी की बात करें तो लगातार भारतीय जनता पार्टी 2018 चुनाव में हार के बाद कमजोर Chhattisgarh में होते जा रही है। ऐसे में अगर बीजेपी सोच रही है कि हम सरकार में है तो काफ़ी जो रास्ता है वो उनके लिए कठिन है, तो निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं नई रणनीति के साथ जो है बीजेपी को मैदान में उतरना पड़ेगा। क्योंकि हम सवा तीन साल की बात करें तो सवा तीन साल में एक भी ऐसा बड़ा प्रदर्शन से बीजेपी का नहीं दिखा है जिसमें लगे कि हाँ विपक्ष Chhattisgarh में जिंदा है। चौदह ही विधायक है, लेकिन बावजूद उसके जो है आ, तमाम चीज़ों को जो है बीजेपी की कहीं कर नहीं पा रहा। संगठन भी जो है बीजेपी का काफ़ी कमज़ोर जो है Chhattisgarh में साबित हुआ है।
जी।
तो बदलाव की भी सुगबुगाहट जो है संगठन में तेज है, क्योंकि बीते दिनों बीजेपी के प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी बस्तर संभाग का दौरा की थी, सरगुजा संभाग का दौरा की थी।
हम्म।
कहीं ना कहीं वहाँ के जो स्थानीय नेता उनका साफ तौर पर कहना था कि संगठन जो है थोड़ा सा कमज़ोर है, बदलाव की जरूरत है। तो संगठन में बदलाव की भी सुगबुगाहट है। निश्चित तौर पर चारों नेताओं को दिल्ली तलब किया गया। आने वाले समय में बहुत कुछ देखने को बीजेपी के अंदर हमें मिल सकता है।
बिल्कुल, यानी कि बीजेपी संगठन में संगठन में बदलाव हो सकते हैं। शुक्रिया आपका कुलेश्वर इस पूरी जानकारी के लिए। तो उपचुनाव में मिली हार के बाद बीजेपी की चिंता एक बार फिर से बढ़ गई है। तमाम बड़े नेताओं को दिल्ली बुलाया गया, इसके बाद एक बड़ी बैठक होगी और Chhattisgarh की मौजूदा राजनीतिक हालात पर इस बैठक में चर्चा होनी है।